लोग कहने लगेंगे कि वो जादवी या रहस्यमाई है, सिर्फ इसलिए कि बोध का अलग आयाम खुल गया है। अगर आप अपनी उर्जा प्रणाली को उसकी उच्चतम संभावना तक सक्रियं करें तो सौंपना स्वभाविक रूप से होता है। अगर आपके 84 चक्र सक्रिये हैं, तो आपने बहुत सारी सिमाएं पार कर ली हैं, जो आम तौर पर लोग सोचते हैं कि अतिमानवी हैं। नमस्कार सद्गुरू, मैं जानना चाहती हूँ कि गुरू योगिक ज्ञान या जानकारी अपने शिश्यों तक कैसे पहुँचाते हैं, वे ट्रांस्मिट कैसे करते हैं, ये कैसे किया जाता है, ये काम कैसे करता है। एक बिनातार वाले माइक की तरह, देखिए बिनातार के आप पहुँचा पा रही हैं, आप में काफी शमता है, ये हो रहा है, है ना, तो तरीका क्या है, देखिए शरीर में मौझूद 114 चक्रों की बात करें, तो चक्र शब्द का अर्थ है पहिया, लेकिन हम जिसकी बात क रहे हैं, वो है शरीर की नाडियों या उर्जा मार्गों का मिलन बिन्दू, ये मार्ग हमेशा त्रिकोन के आकार में मिलते हैं, पहिये का मतलब है गोल, निश्चित रूप से त्रिकोन आकार वाले पहिये ज्यादा जैजी दिखेंगे, है ना, क्या वो अच्छे वो हमेशा त्रिकोन के आकार में मिलते हैं, लेकिन हम उन्हें चक्र कहते हैं, क्यूंकि जब हम उन्हें किसी में देखते हैं, तो वो गोल आकार ज्यादा दिखते हैं, क्यूंकि वो एक विशेश आयाम की उर्जा फैलाते हैं, क्यूंकि वे फैलाते हैं, और हर फैलाव हमे और एक और चीज़ है कि ये एक आयाम से दूसरे तक गति दर्शाता है। हम कहते हैं कि एक चकर है क्यूंकि ये आपको उस पार ले जाता है। तो प्रणाली में 114 चकर हैं, मुख्य चकर, और भी चकर हैं। मुख्य चकर जिन पर काम किया जा सकता है, वो 114 है। इन 114 में से दो बहुत एक शरीर के बाहर होते हैं, 112 शरीर में होते हैं, इन 112 में से चार के बारे में ज्यादा कुछ नहीं करना होता। यानि अगर आप बाकी के चक्रों पर काम करें तो ये अपने आप जागरोत हो जाएंगे, इन पर काम करने के लिए प्रणाली की जरूरत नहीं हैं, तो 108 वो चीजें जिन पर असल में काम किया जा सकता है, तो ध्यान के 114 सिस्टम है, आदी योगी ने 112 अलग अलग तरीके आत्म ग्यान पाने के, तो जब वो साथ रिशियों, सब्त रिशियों के साथ बैठे, वो बता रहे थे कि इनसानी मशीन काम कैसे करती है, और इन 114 में से 112 के बारे में उन्होंने बताया, 112 तरीके अपनी परम प्राकृती को पाने के, पार्वती उनकी पत्नी जो इस को देख रही थी, वो पहले ही आत्म ग्यान पा चुकी थी, पर अब वो देख रही थी, बस कारे करम में बैठी थी, तो वो इससे देख रही थी और वो बोली कि और ज्यादा क्यूं नहीं हो सकते, सिर्फ 112 क्यूं है, और ज्यादा तरीके होने चाहिए, शिव पूरी तरह स अपने काम पर केंद्रित थे, जब पारवती ने ये बोला, तो उन्होंने बस श, नकार दिया, वो बोले, और कोई तरीका नहीं है, बस 112 है, वो चिड़ गए, कि इन साथ लोगों के सामने शिव ने उन्हें इस तरह से नकार दिया, तो वो बोली, और ज्यादा तरीके होने चाहिए, शायद आप नहीं जानते, वो बोले, बस 112 है, ये अशिश्टिता है, आप जाएए, तो वो बोली, मैं और तरीके खोचूंगी, और चली गई, वो पहाणों में चली गई, और बहुत प्रचंड तपस्या की, और कई सालों के काम के बाद, वो वापस आई, शिव तब भी योग के अलग-अलग आयामों के बारे में बात कर रहे थे, वो आई, और उनकी पत्नी होने के नाते, इतने समय के बाद आने पर, वो आकर उनके पास बैठ सकती थी, लेकिन वो एक सीड़ी नीचे बैठी, ये दर्शाने के लिए, कि वो असफल हो गई है, त तो वो आकर एक सीड़ी नीचे बैठी, तो ये कहानी अलग-अलग आयामों में जाती है, कि उन्होंने खुद को कैसे शामिल किया, उनका इस्तेमाल ऐसे व्यक्ति के रूप में होता है, जो संदेह खड़ा करती, शिव इतनी जबरदस शक्ती से आगे बढ़ रहे हैं, कि य जब कल किसी और को ये सिखाया जाएगा, तो हर कोई शायद उतना प्रतिबद, उतना केंद्रिय, उतना ग्रहनशील ना हो, जितना की ये साथ लोग थे, तो सोभाविक रूप से उनमें संदेह उठेंगे, तो वो ये संदेह उठाने लगी, जो आम तोर पर लोग उठाते ह तो ये 108 वो चीजे हैं जिसके साथ आप काम कर सकते हैं, बाकी के चार बस खिल उड़ते हैं, वो बोनस हैं, अगर आप 108 के साथ अच्छे से काम करते हैं, तो बाकी के चार खुद हो जाएंगे, ये इनम की तरह हैं, बाकी के दो वैसे भी हो जाएंगे, अगर ये 112 हो जाएं ये शरीर के बहुत एक धांचे के भीतर नहीं है तो ये 108 ये 108 वो संख्या है जिसने इस प्रणाली में इसी लिए अभिव्यक्ति पाई है क्यूंकि 108 एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है या एक महत्वपूर्ण संख्या है सौर्य मंडल की रचना में सूर्य और धर्ती के बीच की दूरी सूर्य के व्यास की 108 गुना है चांद और धर्ती के बीच की दूरी चांद के व्यास की 108 गुना है कई रूपों में आप देखेंगे कि 108 अनुपात है सौर्य मंडल की रचना में यही वज़ा है वरना शायद हमारे अंदर 160 होते, मान लीजे अगर हम मंगल पर पैदा हुए होते शायद हमारे अंदर 160 होते या जो भी आपको पुर्शों को जांचना चाहिए हाट योग की महत्वपूर्ण चीज है लगतार ये स्विकार करना कि इस शरीर ने ये रूप लिया है और ये शरीर इस तरह की अभिव्यक्ति बना है इसका मुख्य कारण है कि कुमहार की चाक इस तरह है क्योंकि सौर्यमंडल ऐसा है इसलिए ये अभिव्यक्ति है तो आदियोगी ने बहुत स्पष्ट कहा है कि अगर इनसानी शरीर को और विक्सित होना है तो कुछ बड़े या प्रचंड बदलाव होने होंगे सौर्यमंडल की बनावट में सिर्फ तब इनसानी शरीर का धांचा बदलेगा क्यूंकि ये पूरा विक्सित हो गया है बहुत एक धांचे के स्तर पर तो सौंपने की प्रक्रिया आसानी से हो सकती है अगर ये पूरा खुल गया हो अगर सभी 112 सक्रिय हो तो ट्रांस्मिशन आसान होता है आप चाहते हैं कि कहीं कुछ हो आपको वहां जाना नहीं पड़ता आप यहां बैठकर वो कर सकते हैं एक सामान्य जीवन जीने के लिए एक पूरा भौतिक जीवन जीने के लिए आपको सिर्फ 21 चक्रों की जरूरत होती है आपके शरीर के 21 चक्र अच्छे से काम कर रहे हो तो कोई नहीं सोचेगा कि आप में कोई कमी है आप एक पूरे इंसान होंगे बाकी की चीजें किस बारे में हैं बाकी की चीजें अगर खोल जाएं तो ये बोध के कई स्तर खोल देती है वो बोध के ऐसे आयाम खोल देती है कि अचानक लोग कहेंगे कि ये जादूई है या रहस्यमई है सिर्फ इसलिए कि बोध का अलग आयाम खुल गया है तो सिर्फ 21 की जरूरत है एक पूरा जीवन जीने के लिए बाकी सिर्फ बोध के उंचे आयामों के बारे में हैं कि आप बस इनसान नहीं है दूसरे लोगों की समझ में आप बिलकुल इनसान है ये इनसानी सिस्टम है क्योंकि ज्यादतर लोग नहीं खिलते देखे फिलहाल तमिल नाडू के नारियल पेड़ मुझे लगता है हमारे पेड़ों में 90 नारियल हर साल मिलते हैं प्रती पेड तमिल नाडू का एक बहतर तरीके से व्यवस्थित खेत 120 से 125 नारियल देता है केरल में यही नारियल का पेड़ 45 से 50 नारियल देता है यही नारियल का पेड़ करनाटक और पश्चिम बिंगॉल में 240 से 250 नारियल देता है खेती का फर्क है तमिल किसान काली कपास की जमीन में नारियल उगाने की कोशिश कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये सबसे उपजाओ जमीन है काली कपास की जमीन चावल, कपास और बाकी चीजों के लिए बहुत उपजाओ है नाकिन नारियल के लिए नारियल वहां उगाया जाना चाहिए जहां कुछ हद तक मिट्टी में थोड़े छोटे पत्थर हो यहां अगर आप देखें तो यह मिट्टी टूथपेश जैसी है जब आप इस जमीन की सिचाई करते हैं तो स्थिती बहुत अच्छी होती है एकदम से नारियल का पेड जीवन को महसूस करता है और अपनी जड़ें फैला देता है जब यह सूखता है तो काली कपास की जमीन इतनी जबर्दस तरीके से सिकुरती है आप देखेंगे दरारें आ जाती हैं तो यह सभी जड़ों को दबा देता है जड़ों के सिरे कुछ ले जाते हैं और ये बढ़ नहीं पाता है। हर बार ये जड़ों को बढ़ाता है और मिट्टी सूखने पर इसे पीड़ा पहुँचती है। इसके लिए कुछ पत्थरीली जमीन की जरूरत है। आप यह आजमा सकते हैं, आप पत्थर का एक छोटा सा टुकड़ा अंदर रखें, जमीन के दो फीट नीचे, उसे पानी दें, पंदरा दिन बाद उसे खोलें, सब कुछ सूख जाएगा, सिर्फ पत्थर के ठीक नीचे थोड़ी सी नमी होगी। तो हमेशा नारियल का पेड अपनी जड़ों के सेरे पत्थरों के नीचे रखता है, क्यूंकि उसे पता है कि वहाँ हमेशा गीलापन होता है, हमेशा नमी होती है, और वो सुरक्षित रहेगा, कुछला नहीं जाएगा। इंसान के साथ भी ऐसा ही है, इंसान अपनी पूरी क्षमता में तब तक नहीं खिलेगा, जब तक कि आप उसके लिए सही वातावरन नहीं बनाएं, भीतरी और बाहरी, पर सवभाग्य से मुख्य रूप से भीतरी, क्यूंकि हम हिलते डुलते हैं, हम पेड़ों जैसे नहीं शेतर सन्यास मतलब हम एक दाइरा तै कर देते हैं, मान लीजे यहां हम ध्यान लिंग को केंदर बनाकर एक दाइरा तै करते हैं, हम कहेंगे यहां तक ऊर्जा बहुत ज्यादा है, तो वो जो हर समय उसी में सराबोर रहना चाहते हैं, वो एक संकल्प लेंगे कि वो इस अरियल पेड की तरह, अगर वो पहाड पर चढ़ना चाहे, वो यहां काफी अच्छा उगता है, लेकिन अगर आप उसे पहाड पर लगाएं, तो एक दिन में वो खत्म होने लगेगा, हवाएं क्या आप पहाड पर गए हैं, अगर आप साथवे पहाड पर जाएं, तो लगभ यह इतनी शक्तिशाली हैं, तो अगर यह वहाँ जाकर खड़ा होता है, तो यह एक घंटा भी नहीं टिकेगा, तो इसका यहां रहना बहतर है, लेकिन पेड स्थिर होते हैं, हम चलते फिरते हैं, हमारे लिए एक बाहरी वातावरन बनाना, जो हमेशा मददगार हो, मुश् तो कुछ लोग यह कदम उठाते हैं, जिसे एक शेत्र सन्यास कहते हैं, वो स्थान से बाहर नहीं जाएंगे, वो एक घेरा तै कर लेते हैं, और बस वही रहते हैं, तो क्यूंकि आप उस बाहरी वातावरन को सोखना चाहते हैं, लेकिन भीतरी वातावरन सबसे महत्वपू आप हमेशा उसी वातावरन में होते हैं, ये ऐसा है कि आप एक हवाई जहाज में जाते हैं, वो 35,000 फीट उपर जाता है, निश्चित रूप से आपका शरीर वहां जिन्दा नहीं रहेगा, पर वहां आप एक घेरे में हैं, एक दबाव से भरपूर कमरे में, इसलिए आप ठीक रहते हैं, सबमरीन के साथ भी यही है, आप सागर में उस दबाव को नहीं ले सकते, लेकिन आप सुरक्षित हैं, इसलिए आप ठीक रहते हैं, तो इसी तरह आप अपने आसपास उर्जा का घेरा बनाते हैं, कि आप जहां भी जाएं, आप उसका हिस्सा नहीं बनते, आप अपने ही घेरे में होते हैं, जिसके साथ आप चलते हैं, आप अपना कक्ष साथ लेकर चलते हैं, आप किसी की जगा में नहीं घुसते, आप अपनी छोटी सी जगा साथ लेकर चलते हैं, जहां भी आप जाते हैं, वरना आप खुद पर सीमाएं डाल देते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण चीज ये है कि सभी चक्रों के सक्रिय होने का मतलब है आप आसानी से जो चाहें किसी को सौंप सकते हैं समस्य हमेशा ग्रेंड शीलता की होती है मैं ये कहता रहा हूँ मैंने ध्यान मैता में ऐसे लोगों को दीक्षा ज्यादा दी है जिन्हें मैं कभी नहीं मिला या देखा उन लोगों की तुलना में जिनके साथ मैं बैटता हूँ और कारेकरम संचालित करता हूँ हमने कारेकरम ज्यादा से ज्यादा कुछ करोड लोगों के लिए संचालित किये हैं लेकिन हमने उससे कहीं ज्यादा लोगों को दिक्षित किया है वो ध्यान में हैं पर कई मूर्खों को ये नहीं पता कि वो ध्यान कर सकते हैं जब वो बैठते हैं ध्यान के लिए नहीं उन्हें ये भी नहीं पता कि उन्हें ध्यान करना चाहिए अगर वो कहीं बैठते हैं तो उनका हर चीज़ का अनुभव दूसरों से कहीं बहतर होता है। पर उनमें से कई लोगों में इतना दिमाग नहीं है कि समझ पाएं कि वो स्वभाविक रूप से ध्यानमई हो रहे हैं। बिना किसी कोशिश के, किसी तरह से वो बैठ पाते हैं, अन्य लोग नहीं बैठ पाते हैं। लेकिन उनका जीवन का अनुभव दूसरों से कहीं बहतर है क्यूंकि वो ध्यानमई हैं और उन्हें सीधा दीक्षा मिली हैं। तो हम किसी को भी ये सौंप सकते हैं, ग्रहन शीलता की समस्या है। ग्रहन शीलता पैदा करने के लिए बहुत काम करना है। तो आप यहां बैठ कर, मान लीजे आप एक रेडियो स्टेशन में हैं, तो आप आसानी से हवा में ट्रांस्मिट कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी के पास रेडियो ना हो, तो क्या फाइदा है। मान लीजे, आपने एक रेडियो स्टेशन से ट्रांस्मिट करना शुरू कर दिया, इससे पहले की मार को नहीं आता, पर किसी के पास रेडियो नहीं है और आप ट्रांस्मिट करते जा रहे हैं, उससे क्या होगा? कुछ भी नहीं, है न? तो ये चीज हमेशा होती है, ट्रांस्मिट करने का लोगों पर कुछ असर होता है तब भी जब कोई ग्रेंट शीलता ना हो, लेकिन इससे ये अन्य आयामों तक नहीं पहुँचता, क्योंकि ग्रेंट शीलता बिलकुल नहीं है, पत्थरों तक ट्रांस करना आसान है, क्योंकि कुछ किस्म के पत्थरों में जरूरी भौत एक समगरता होती है, लेकिन उनमें दिमाग नहीं होता, वो खुद को चीजों से दूर नहीं करते, देखी इंसानों के साथ समस्या ये है कि मुख्य रूप से उसने विचारों का इस्तमाल करके अपनी कई स्वभाविक शमताएं खो दी हैं, जो उसमें पहले ही थी, क्या लोग विचारों का इस्तमाल करके आनंद नहीं खो रहे, क्या ऐसा नहीं है, वो बच्पन में कैसे थे, क्या वो विचारों का इस्तमाल करके अपने आनंद, प्रेम और स्वभाविक चीजों से दूर नहीं ह तो इंसान विचारों के इस्तिमाल से चीजें खो रहें। इस वज़े से आप उन्हें जो भी दें, वो विचारों का इस्तिमाल करके उसे छोड़ देतें। कि अपने विचारों का रचनात्मक तरीके से कैसे इस्तिमाल किया जाए। मुख्य रूप से वो खुद को खुशाली से बाहर ले आते हैं। वो बच्वन में काफी ठीक थे, उन्होंने विचारों के इस्तिमाल से खुद को बिगाड लिया। तो विचार हमेशा इंसानों के फायदे के लिए काम नहीं करता। ज्यादातर लोग ये नहीं जानते कि इसका अपने खुशाली के लिए कैसे प्रयोग करें। मुख्य रूप से लोग उसे अपने खिलाफ इस्तिमाल करते हैं। अगर आप उर्जा सिस्टम को उसकी पूरी संभावना तक सक्रिय करें, तो आप काफी शक्तिशाली तरीके से ट्रांस्मिट कर सकते हैं। ये प्रतीक है तमिल संस्कृति का, जो 63-9 मार पर आधारित है। वो उन्हें 63 संत कहते हैं, जिन्होंने तमिल संस्कृति को बड़े रूप में रूपांतरित किया। वो हर किसी के जीवन में अध्यात्मा ले आए। एक चीज़ है कि 63 लोग, हो सकता है ज्यादा लोग रहें हों लेकिन प्रतीक बनाने के लिए उन्होंने वो लोग छोड़ दिये और सिर्फ 63 बताए। आप किसी भी मंदिर में जाएं, आपको छोटी-छोटी मूर्तियां मिलेंगी, 63 मूर्तियां। क्यूंकि अगर आप में 63 चक्र सक्रिये हैं, तो हम कहते हैं कि आप एक संथ हैं, आप बनने लगे हैं, शुरुआती संथ हैं। अगर आप में 84 सक्रिये हैं, तो आपने कई सीमाएं पार कर ली हैं, जो आम तोर पर लोग सोचते हैं कि अतिमानविये हैं। अगर आप 108 तक पहुंच जाएं, इसका मतलब है कि आप पूरे वहां तक पहुँच गए 114 या पूरे सक्रिय होने का मतलब है आप और वो एक हो गए हैं कोई फर्क नहीं है अगर आप ग्रहनशील हो जाएं तो मुझे वहां आकर आपको चीजे समझाने की जरूरत नहीं किसी को आपको ये नहीं सिखाना होगा कि कैसे जुकना हैं क्या करना है आप इनसानी मशीन के बारे में सब कुछ जान जाएंगे सब कुछ इसके मूल से इसके परम तक किहां जांगे